Hello students, you are most welcome. आज के वीडियो में हम भिन्नों का जोड़ देखेंगे, जिसमें दो टाइप रहेंगे। देखो ये जो भी भिन्न है इनको जोड़ना है, जिसमें देखो सभी में हर समान है और इसमें देखो सारे भिन्नों को जोड़ना है जिसमें हर अलग-अलग है। ये दोनों टाइप के क्वेश्चन आज हम सोल्व करेंगे। इसको हम देखते हैं पहले। देखो यहाँ पर लिखा है चार बटे छः प्लस छः बटे छः प्लस चौदह बटे छः। चाहे तो हम इसको सरल भी कर सकते हैं, लेकिन हम ये देखना चाहते हैं कि अगर भिन्न में हर समान है तो हम उसे कैसे सरल करते हैं। चले हम स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे लिखा है चार बटे छः, मतलब सभी में हर समान है, तो हम क्या करेंगे, हर को पहले एक बार लिखेंगे। हर हमने कॉमन ले लिया, हर सभी जगह एक जैसा है इसलिए एक बार हमने लिखा छः। अब यहाँ पर भी छः है और यहाँ पर भी छः है। देखो तो यहाँ पर चार वैसे का वैसा रहेगा क्योंकि हर में छः अवेलेबल है, इसलिए हम यहाँ पर कोई भी किसी प्रकार का गुणा नहीं करेंगे। यहाँ पर छः हम सेम लिखेंगे और यहाँ पर भी चौदह एज it is लिखा जाएगा। ये इसलिए इसलिए हमने किया क्योंकि सभी के हर में छः एक जैसा है, इसलिए हमने छः एक बार लिखा और ऊपर के अंशों को एक साथ जोड़ में लिख दिया। बस इन्हीं को जोड़ना है। बटे में छः लिखा, ऊपर क्या हुआ छः और चार दस, दस और चौदह चौबीस। बस इसे सरल कर लो। अब देखो इनको काटना इस तरीके से है कि ये एक ही टेबल से अंश और हर कटना चाहिए। तो देखो ये छः के टेबल से कट रहा है, छः एकम छः, छः चौक चौबीस। इसका आंसर क्या हुआ, चार बटा एक, मतलब चार। It is the right answer. ये टाइप वन हुआ जिसमें हमने हर जब एक समान हो तब उसको इस प्रकार से जोड़ घटाव करते हैं। अब हम देखेंगे कि अगर हर अलग-अलग हो तो उसका जोड़ या घटाव किस प्रकार से होगा। जब हर अलग-अलग होंगे तब हम सारे हर का एलसीएम लेंगे। एलसीएम किस प्रकार से लेंगे, देखो यहाँ पर एलसीएम लेना भी सीख लेते हैं। तीन दो चार, पहले ये दो की टेबल से जाएगा क्योंकि दो यहाँ पर अवेलेबल है, तो तीन वैसा का वैसा रहेगा, दो एकम दो और दो दूना चार। वापस दो की टेबल से ही भाग जाएगा, तीन वैसा का वैसा एक और दो एकम दो। अब जाएगा तीन की टेबल से, तीन एकम तीन, एक और एक। इसका एलसीएम क्या हुआ, दो दूनो चार, चार तिया बारह, बारह इसका एलसीएम हुआ। इस प्रकार हमने एलसीएम निकालना भी सीख लिया। देखो बारह यहाँ पर एलसीएम हुआ। अब देखो हर में हम किसका गुणा करेंगे कि बारह बन जाए, हर में हम चार का गुणा करेंगे। जब हम चार का गुणा करेंगे तो अंश में भी चार का गुणा होगा, मतलब क्या बन जाएगा ये चार गुणा चार, प्लस किया। अब देखो हर को बारह बनाना है तो हम यहाँ किसका गुणा करेंगे, हम यहाँ पर छः का गुणा करेंगे। जब हमने हर में छः का गुणा किया तो अंश में भी छः का गुणा होगा, क्या हो जाएगा पाँच गुणा छः अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर चार है, हमको बनाना बारह है। किसका गुणा करेंगे? तीन का गुणा करेंगे, तो अंश में भी तीन का गुणा होगा। क्या हो जाएगा? छः गुणा तीन। बस इसी स्टेप को आगे हमें सॉल्व करना है। चार गुणा चार सोलह प्लस पाँच गुणा छः तीस प्लस छः गुणा तीन अट्ठारह बटे बारह। सोलह प्लस तीस प्लस अट्ठारह कितने हुए? तीस, दस, चालीस, छियालीस, छियालीस और दस छप्पन, छप्पन और दस छाछठ, छाछठ में से दो गए तो बचे चौंसठ बटे बारह। अब या तो अगर बारह के टेबल में आता हो तो काट दो, या फिर आप दो के टेबल से चार के टेबल से भी काट सकते हो। चार के टेबल से काटते हैं, चार तिया बारह, चार एकम चार, बचे यहाँ पे दो, दो इसको दे दिया तो ये बच जाएगा चौबीस। अब चार की टेबल में चौबीस कितनी बार आता है? चार छः चौबीस, सोलह बार। अब यहाँ पर क्या उत्तर आएगा? सोलह बटे तीन। इसको भी सरल कर सकते हैं। देखो तीन की टेबल से काटेंगे तो कितनी बार चले जाएगा? पाँच बार तो चले जाएगा, तीन पंजे पंद्रह, एक बचा, आगे कोई संख्या नहीं है तो एक का हम क्या बनाएंगे, इधर एक का यहाँ पे बन जाएगा दस। तो तीन की टेबल में दस तो नहीं आता, लेकिन तीन तक देखेंगे तो नौ आ जाएगा, तो तीन तिया नौ हो जाएगा, फिर वापस एक बचेगा तो वही रिपीट होगा, मतलब इसका उत्तर हो जाएगा पाँच दशमलव तीन तीन। It is the right answer. इस प्रकार हमने इस सवाल में दो टाइप देखे जिसमें ये हर समान होते हैं तब इसको इस प्रोसेस से करते हैं, और जब हर समान नहीं हो तब हम इसको इस प्रोसेस से करते हैं। I hope आपको ये दोनों टाइप समझ में आ गए होंगे। अगली स्टेप में हम फ्रैक्शन निकालना सीखेंगे। All the best.